नमस्कार मैं हूं गाहित्री और आप मेरे साथ देख रहे हैं UK News Express इस बुलेटिन में आपको मिलती है उत्राखन की हर एहम खबर तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं पहाडों की सारी जरूरी खबरे देरदून के राइपोर डोभाल चौक पर हुए रवी बडोला हत्याकान के खिलाफ लोगों का गुस्सा थमा नहीं है गुरवार को शहर में बंद बुलाया गया रवी बडोला के लिए इनसाफ मांग रहे संगठनों और कारोबारियों ने विरोध प्रदर्शन करते हुए चक्का जाम भी किया मूल नवास और भू कानून संगर समिती ने दून बंद का एलान किया था लोगों ने सुभा रिंग रोट को जाम करते हुए नारे बाजी कर अपना विरोध जताया लोगों का कहना है कि अब वेडर के साय में जीने को मजबूर है छे नंबर पुलिया के पास की दुकानों को स्थानी लोगों ने बंद कराया और वहीं चक्का जाम भी किया नथनपुर डोभाल वाला चौक पर बाजार पूरी तरह बंद रहे इस बीच इंसाफ की मांग को लेकर कुछ लोगों ने आरोपियों के घर के पास प्रदर्शन किया जिने पुलिस ने हिरासत में ले लिया इनमें मूल लिवास और भू कानून समनवै समिती के संयोजग मोहिट डिमरी भी शामिल थे जिमरी ने आरोप लगाया है कि पुलिस ने धका मुसी की और महिलाओं को गिरफतार करने के लिए महिला पुलिस भी नहीं थी देरदुन में रवीब अडोला की हत्या के आरोपियों पर धामी सरकार सक कारवाही करने जा रही है हत्या के आरोपियों के घरों को बुल्डोजर से गिराए जाएगा CM धामी ने पुलिस, नगर निगम और MDDA से आरोपियों की प्रॉपटी और कारोबार की जानकारी मांगी है CM ने साफ किया है कि बदमाश छोटा हो या बड़ा किसी को भी देव भूमी का महौल खराप करने की छूट नहीं दी जाएगी सरकार पूरी करह से पीडित परिवार के साथ खड़ी है हत्याकार्ण में शामिल बदमाशों के खिलाफ करणी कानूनी कारवाही की जाएगी सीएम ने सक निर्देशों के बाद MDDA के उपाद यक्ष बंची धरतिवारी का भी बयान सामने आया है बंची धरतिवारी ने देरादून के गोली कान को दुरभागे पून घटना बताया और कहा कि इस मामले से जड़े सभी पहलूँ को खंगाला जा रहा है देरादून के एक बार में वहां के कुछ बाउंसर्स ने कुछ यूवकों को गुंडो की तरह पीटा जिसका विडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है विडियो में बाउंसर कुछ यूवकों को गिरा गिरा कर मार रहे है विडियो देहरदून के राजपरोट स्थेत रोमियो लेन बार का बताय जा रहा है पुलिस के मताबिक युवाओं की किसी बात को लेकर बाउंसर से मामुली कहा सुनी हुई और फिर बाउंसरों ने उन्हें पीटना शुरू कर दिया पुलिस पुरे मामले की जाँच कर रही रिशिकेश के सुभाज चौक में इन बाजार में दिल्ली के कुछ दबंगों की हो गई धुनाई दरसल मुखरजी मार के रस्ते दिल्ली नंबर की कार जिसमें चार लोग सवार थे बाजार में दुसी आगे चल रहे एक बाइक सवार को इस गाड़ी ने टक्कर मार दी बाइक का स्टैंड शती ग्रस्त हो गया बाइक चला रही युवक ने जब नुकसान की भरपाई करने को कहा तो गाड़ी वे सवार लोग भड़क गए और इसके साथ हात अपाई कर दी इसके बाद आसपास मौजूद व्यापारी और अन्य लोगों ने दबंगई दिखा रहे चारों लोगों को लाठियों से धुन दिया पुलिस मामले की जाच कर रही है अलमोडा के बिंसर वन्य अभ्यारण में आग से मरने वाले वनकर्मचारियों की संख्या बढ़कर पांच हो गई है बिंसर के जंगलों में लगी आग को बुझाने गए आठ वनकर्मी आग की चपेट में आ गए थे चार की मौके पर ही जिन्दा जलकर मौत हो गई जबकि चार बुरी तरह जुलस गए थे उनी चार घायल वनकर्मियों में से एक और वनकर्मी क्रिशन कुमार ने दिल्ली के एमस अस्पताल में इलाज के दोरान दम तोड़ दिया क्रिशन कुमार समेथ घायल सभी चार वनकर्मियों को एर लिफ्ट कर दिल्ली एमस भीजा गया था अल्मोडा के बिंसर जंगल अगनी कान के खिलाफ स्थान ये लोगों ने विरोत प्रदर्शन किया ग्रामियों ने बिंसर सेंचुरी गेट के सामने बैठ कर धर्णा प्रदर्शन किया गाहों वाले हाथसे में मारे गए वनकर्मचारियों के परिजनों को सरकाली नौकरी देने और मुआफजा राशी बढ़ाने की मांग कर रहे हैं सीम ने मारे गए वनकर्मियों के परिवार को 10-10 लाख रुपे की आर्थिक मदद का ऐलान किया था ग्रामियों के मुताबिक एराशी कम है और कम से कम 50 लाख रुपे मिलने चाहिए जबकि घायलों को 25-25 लाख सरकार दे इसके अलावा जंगलों की आग बुझाने के लिए वनरक्षकों की संख्या बढ़ाने और फायर वाचरों की न्यूकती में ग्राम पंचायत और वन पंचायत के विश्वास में लेने की मांग की गई है अलमोडा के बिंसर जंगल अंगी कांड को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है इस पर राज़नीती भी शुरू हो गई है अलमोडा के पूर्वसांसत प्रदीप टम्टा ने प्रदेश के वन मंत्री सुबो दुन्याल के इस्तीफे की मांग की है प्रदीप टम्टा ने धामी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि सरकार जंगलों की आख से निपटने के लिए वन विभाग कर्मचारियों को अभी तक ठीक से उपकरण नहीं मुहया करा सकी है प्रदीप टम्टा ने कहा कि अगर सुबो दुन्याल वन मंत्री पत से इस्तीफा नहीं देते तो सीम धामी उन्हें बरखास करे प्रदेश के दो सीचों पर होने वाले विधानसभा उप्चुनाफ का बिगुल बच गया है गुरुवार को बदरीनाथ सीच से बीजेपी प्रत्याशी राजिंद्र भंडारी ने अपना नामांकन दाखिल किया सीम धामी भी इस दोरान मौझूद रहे भड़ारी के नामांकन के बाद धामी ने गोपेशवर में जनसभा को भी संबोधित किया और लोगों से राजिंद्र भंडारी को भारी मतों से जिताने के पीशची हरिद्वार की मंगलौर विधान्जबा सीच से उप्चुनाव के लिए मैदान में उतारे गए बीजेपी प्रत्याशी करतार सिंग भड़ाना ने भी अपना नामांकन दाखिल कर दिया है भड़ाना के नामांकन में भी सीएमधामी मौझूद रहे बीजेपी प्रत्याशी करतार सिंग भड़ाना ने कहा कि वो पैरशूट प्रत्याशी नहीं है बल्कि मंगलौर से उनका पुराना नाता है और वे जरूर जीतेंगे पंतनगर एरपोर्ट के विस्तारी करण की कारवाई शुरू होने के बाद उजडने के डर से कई कॉलोनियों के लोगों ने डीम कार्याले पर प्रदर्शन किया लोगों ने कहा कि उनका घर हटाने से पहले उने विस्तापन और उजित मुआबजे का भरोसा मिले पंतनगर हवाई अड़े को अंतराष्ट्य एरपोर्ट का रूप दिया जा रहा है इसके लिए एरपोर्ट का विस्तार किया जा रहा है यमनोत्री धाम से में 17 किलोमीटर पहले राणा चट्टी में खोली गई अंग्रेजी शराब की दुकान के खिलाब ग्रामीनों ने मोर्चा खोल दिया है इलाकी की महिलाओं ने एक जुट वोकर शराब की दुकान के खिलाब नारे बाजी की और उसे फॉरन बंद करने की माँ की ग्रामीनों का कहना है कि यमनोत्री धाम छेत्र में शराब का ठेका खुलना दुर भागे पूर है इस से यमनोत्री धाम की निर्मलता, पावंता और पवित्रता को ठेस पहुँच रही है पॉडी शीनगर नाशनल हाइवे से लगे एक इलाके के लोग इन दिनों परिशानियों से जूच रहे है लोगों का आरोप है कि उनके बॉड के पास डाला गया शहर का 14 मेट्रिक टन कूड़ा उनके लिए नासूर बन गया है क्योंकि कूड़े के धेर में हर रोज आग लगने से धुआ उच रहा है जिसने इलाके के लोगों का सास लीना तक दूभर कर दिया है सबसी जहाद दिक्कत बुजर्गों और बच्चों को हो रही है लोगों का कहना है कि कूड़ा डंपिंग जोन रिहाइशी लाके से दूर बनाया जाना चाही था नहीं समस्या को लेकर नगर पालिका की अधिकारी स्थाई ट्रेंचिंग राउंड की प्रोसेस जारी होने का हवाला दे रही है रिशिकेश में ऐसा भयंकर आंधी तूफान आया कि पतंग की तरह असमान में उड़ गई राफ्ट रिशिकेश में कुछ परटक राफ्टिंग के लिए गंगा नदी में उतरे थे लेकिन इस दौरान तेज आंधी आ गई और रिवर राफ्टिंग की एक राफ्ट हवा में उड़ गई 19 जून को प्रदेश के कई हिस्सों में तेज आंधी तूफान के साथ बारिश वी थी रिशिकेश में भी दोपहर के वक्त तेज धूल बरी आंधी चली उस वक्त कई सारे परटक गंगा नदी में राफ्टिंग कर रहे थे उसी दौरान का ये विडियो है पेज आंधी ने राफ्ट को आस्मान में उड़ा दिया और वो उरते हुए बीच नदी में पहुँच गई फिर तेजी से नीचे आकर नदी में गिर गई गई गनीमत रहे कि रिशिकेश में आये इस आंधी तूफान के दौरान कोई भी घा मध्यप्रदेश के प्रसिद बागेश्वर धाम के पीठा दीश्वर पंडित धियेंद शास्त्री उत्तरकाशी पहुँचे गौलोक धाम आश्रम में गए इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही उत्राखन की हर एहम खबर से हम आपको रोजरू गुरू करवाते रहेंगे आप जुड़े रहेगा शेश उत्राखन के साथ